Hello student, welcome to this session of noun. और Noun uh, के इस सेशन में हम लोग अपने ग्रुप एच को डिस्कस करने जा रहे हैं। और ग्रुप एच में हम लोग उन वर्ड्स को लेंगे जिनके सिंगुलर फॉर्म में एक मीनिंग है लेकिन प्लूरल फॉर्म में दो मीनिंग्स हैं। ठीक है, तो uh, मान लीजिए सिंगुलर फॉर्म लिखा हुआ है तो इसका जो एक मीनिंग आया है तो प्लूरल में जो uh, एक मीनिंग आएगा इसी का आएगा और एक डिफरेंट मीनिंग होगा। ठीक है, मान लीजिए जैसे ए है ये और इसी का ए का प्लूरल फॉर्म आ जाएगा और बी फॉर्म जो होगा, जो सेकंड मीनिंग होगा वो इस मीनिंग से रिलेटेड नहीं होगा। तो आपको बड़ा इंटरेस्टिंग लगेगा ये और इन चीज़ों को हम देखते हैं और चलिए शुरू करते हैं। और इसमें हम इन वर्ड्स को लेंगे, प्रोविजन है, मोरल है, मिनट है और कलर है, स्पेक्टिकल है, लेटर है, कस्टम है, मैनर है, आर्म है और फ्रूट है। ठीक है, और काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी नॉलेज सेंट्रिक आपका ये वीडियो होगा। ठीक है, तो प्रोविजन जो वर्ड है हमारा, प्रोविजन में एक्चुअली पढ़ तो हम ये रहे हैं कि सिंगुलर फॉर्म में एक मीनिंग है, लेकिन यहाँ पे प्लूरल फॉर्म में आ, जो मीनिंग आएंगे वो तो आएंगे। प्रोविजन में कुछ अलग मीनिंग्स भी हैं। आपने जो वर्ब सुना होगा प्रोवाइड, प्रदान करना, तो उसका अगर मैं Noun फॉर्म लगाता हूं तो वो आता है अभिपूर्ति, the act of supplying somebody with something. Provision, provide का वर्ब Noun फॉर्म है ये। हमारे पास जो वर्ब है वो प्रोवाइड है। ठीक है, तो the government is responsible for the provision of food. तो uh, खाने की आपूर्ति या अभिपूर्ति जो है uh, उसके लिए <laughs> सरकार जो है जिम्मेदार है। सेकंड मीनिंग जो आने वाला है इसका, भविष्य की स्थितियों से निपटने की तैयारी, preparation that you make for something that might happen in the future. इसके एग्जाम्पल में आप आइएगा लाइफ इंश्योरेंस। तो अधिकतर लोग जो इंश्योरेंस लेते हैं वो ये सोच कर लेते हैं कल कोई टच वुड कुछ ऐसी प्रॉब्लम ना हो जाए जिसके लिए मैं तैयार ना हूँ। तो मेडिकल इंश्योरेंस हो गया, आपका लाइफ इंश्योरेंस हो गया, कार इंश्योरेंस हो गया, स्कूटर इंश्योरेंस हो गया। तो ये वास्तव में है क्या, ये सब हम प्रोविजन कर रहे हैं कि भविष्य में कुछ जो है अप्रिय ना घट जाए। तो इसके एग्जाम्पल को जरूर देखिएगा। He had made provisions for his wife and children before his death. तो मतलब उसने अरेंजमेंट कर रखे थे, उसने प्रिपरेशंस कर रखी थी। ठीक है, तो इस मीनिंग में आपका जो सिनोनिम हो सकता है वो प्रोविजन, प्रिपरेशंस हो सकता है, प्रोविजन। नाउ ये दो मीनिंग जो हैं वो अलग हैं। आ, इसका थर्ड मीनिंग देखिएगा, कंडीशन जो आता है आ, एक शर्त। तो यहाँ पे आ, क्या मेरी मार्कशीट जो है रिजल्ट से पहले आ सकती है? मार्कशीट जो है मेरी रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है लेकिन अभी मार्कशीट नहीं आई है, तो क्या मुझे कोई मार्कशीट मिल सकती है? क्या ऐसी कोई कंडीशन है? क्या ऐसी कोई शर्त है? ऐसा कोई प्रावधान है? ऐसा कुछ व्यवस्था है?
तो प्रोविजन का एक मीनिंग ये भी है, ठीक है। तो ये वाला जो पहला मीनिंग हम लोगों ने लिखा हुआ है ये तो प्रोवाइड वर्ब का जो है Noun है। सेकंड मीनिंग वोकैब के लिए बहुत एसेंशियल है और फिलर्स के लिए बहुत ज़रूरी है, वो जानिएगा। और ऐसा कोई प्रोविजन हमारे पास नहीं है, हम पेमेंट रिसीव करने से पहले आ, किसी भी पर्सन को ऑर्डर सप्लाई नहीं करते, ऐसा कोई प्रोविजन, ऐसा कोई प्रावधान हमारे पास नहीं, ऐसी कोई कंडीशन नहीं है हमारे पास कि हम पहले ही ऑर्डर भेज देंगे और पेमेंट बाद में लेंगे। पहले हम पेमेंट लेंगे फिर हम बाद में ऑर्डर को फुलफिल करेंगे आपके। Now coming to this word provisions, आप प्रोविजंस को देखिएगा तो ये तो इसी का प्लूरल नंबर बन गया, और दूसरा जो है वो है खाद्य और पेय सामग्री। इस मीनिंग में केवल प्रोविजंस का यूज किया जा सकता है, यहाँ पर आपको कभी भी प्रोविजन यूज नहीं करना है। जब भी ये खाद्य सामग्री food and food and drink के लिए आएगा तो आपने शॉप्स पे लिखा होगा प्रोविजन स्टोर, शॉप पे लिखा हुआ देखा होगा प्रोविजन स्टोर, तो वो कायदे में जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है प्रोविजंस स्टोर, ऐसा लिखा हुआ देखा होगा, ठीक है। और एक चीज आपको और वहां दिखाई पड़ती है शॉप पे, और वो है प्रो, प्रो लिखा होता है। प्रो का मतलब होता है प्रोपराइटर, मैं आपके लिए लिख सकता हूं प्रोपराइटर का मतलब होता है ओनर, मालिक। तो अगली बार आप किसी शॉप पे देखें तो लिखा होता है प्रो। तो एज ए चाइल्ड मुझे भी बहुत क्यूरियोसिटी थी कि प्रोफेसर है क्या, तो प्रोफेसर नहीं है, वो प्रोपराइटर है, P R O P R I E T O R, जिसका that means owner, proprietor. Spelling में लिख लीजिएगा इसको और वोकैब में भी लिख लीजिएगा। और जो प्रोविजंस स्टोर होता है, जैसा मैंने आपको सिखाया, प्रोविजंस स्टोर ये खाद्य सामग्री स्टोर है। तो आ, इस वाले मीनिंग का जो प्लूरल हो गया एक तो, तो सिंगुलर फॉर्म में एक ही मीनिंग है, ऑफ कोर्स यहाँ पे दो अलग मीनिंग भी है, लेकिन जो प्लूरल फॉर्म में आता है वो कंडीशंस आ जाता है। और जो अगर खाद्य सामग्री बोलना है तो आपको प्रोविजंस ही बोलना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे भी हम लोगों ने जैसे काउंटेबल अनकाउंटेबल Noun है तो इनको भी हम सिंगुलर फॉर्म में भी यूज कर सकते हैं और प्लूरल फॉर्म में भी यूज कर सकते हैं। लेकिन जब खाद्य सामग्री की बात आएगी तो प्रोविजन स्टोर नहीं होगा, वहां पर प्रोविजंस स्टोर ही लिखना पड़ेगा आपको। तो आ, इस प्रकार से आपको ये वर्ड जो है काफ़ी कुछ दे सकता है कंपटीशन में और आपके लिए काफ़ी एसेंशियल होगा। नोट्स में आपके पास अवेलेबल है। हम चलेंगे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और वो है मोरल। जैसे ही आपके दिमाग में वर्ड आता है मोरल तो आपको समझ में आता है नैतिक, नैतिक एडजेक्टिव जो होता है मोरल एजुकेशन। लेकिन ध्यान दीजिएगा इस टॉपिक में हम लोग एडजेक्टिव को डिस्कस नहीं कर रहे हैं, हम लोग डिस्कस कर रहे हैं Noun को। तो मोरल का जो मतलब है वो नैतिक है, लेकिन ये वर्ड जो है एडजेक्टिव है, concern with what is right and wrong, नैतिक। आ, जब हम Noun के रूप में बात करते हैं किसी भी आ, कहानी से मिली हुई सीख, तो आपने कहानी सुनी होगी कछुए की और खरगोश की, और इस कहानी से जो हमें सीख मिलती है वो ये है कि हमें गिव अप नहीं करना है। तो what is the moral of the story, what is the moral of the story, ठीक है। तो आ, Noun एडजेक्टिव के रूप में तो आपको मीनिंग, आपका मतलब मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स को, majority of people we know this meaning जो लिखा हुआ है एडजेक्टिव में, नैतिक, concern with what is right and wrong. और Noun के रूप में a lesson learn from a story और एन एक्सपीरियंस। आपने समय पर अपना टिकट बुक नहीं कराया और आप जो है खड़े होके जा रहे हैं, तो इस अनुभव से आपको क्या सीख मिली, what lesson did you learn, what is the moral of this experience, इस अनुभव का आ, क्या सीख मिली। तो पंचतंत्र जो कहानी किताब है, स्टोरी ऑफ फैबल्स जो है, उसमें हर कहानी के नीचे लिखा गया है मोरल, कि हमें इस कहानी से क्या सीख मिलती है। जब हम मोरल्स पे आते हैं तो इसका एक मतलब तो हो गया लेसन्स, प्लूरल में दो मतलब है, और एक मतलब हो गया अच्छे आचरण के मानदंड या सदाचार। और मोरल्स है, एथिक्स है, इन चीज़ों को मैंने आपको जो है ग्रुप ए में भी डिस्कस कराया हुआ है। तो आ, एक तो मतलब हो गया लेसन्स जो इसी मीनिंग का प्लूरल है। और जब हम बात करते हैं principles of good behaviour, specially लिखा हुआ है in matter of sexual relationships, इसको हम बात कर चुके हैं, ठीक है। Manners, morals and ethics group A में बात हो चुकी है। तो जब हम आ, अच्छे प्रिंसिपल्स ऑफ गुड बिहेवियर की बात करेंगे तो हमेशा मोरल्स की बात करेंगे। He is a man of bad moral नहीं, he is a man of bad morals, ये वाला मीनिंग ही आएगा उस केस में। जैसे खाद्य सामग्री के केस में आपको लगाना है प्रोविजंस, वहां पर आप वर्ड प्रोविजन का यूज नहीं कर सकते, तो आ, ये आसान होगा आपके लिए। और एक चीज जो मैं आपको एक्स्ट्रा दूंगा यहाँ पे, वो एक Noun और है, वो है मोराल। मोराल प्रोनाउंस होता है morale, M O R A L E, ये भी एक Noun है और आप इसको लिख सकते हैं मनोबल, हिंदी में लिखते हैं मनोबल। आ, मैं लिख देता हूं मनोबल, और इसको हम कहते हैं द लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस। आपकी टीम ने आ, अभी आ, मान लीजिए एक मैच जीता है, तो आपकी टीम का मोराल जो है, मोरल नहीं, मोरल तो Noun हो गया, मोरल Noun हो गया आपको आ, सीख सीख के, लेकिन जब हम मोराल की बात करते हैं तो हम कहते हैं ये हमारी टीम का मनोबल, हमारी टीम का जो लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस है काफ़ी ज़्यादा है। और अगर आपकी टीम हार गई है तो हमारी टीम का जो मोराल है, का, मोराल काफ़ी लो है, ठीक है। तो मोराल हो गया था लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस। और एक Noun आपके पास और आएगा म्यूराल। तो ये वोकैब का पार्ट भी देख लीजिएगा। अब वॉल पेंटिंग, आप जाएंगे चर्च में देखेंगे, टेम्पल्स में देखेंगे, तो वॉल पे जो पेंटिंग बनी होती है इनको कहा जाता है म्यूरल, म्यूराल। तो वॉल पेंटिंग आप इसको भी लिख सकते हैं, आप वॉल पेंटिंग।
और ये बाहर से लाकर पेंटिंग जो है लटकाई नहीं जाती है दीवार पर, वॉल पर ही बनाई जाती है, ठीक है। तो टेम्पल्स में और चर्चेज में काफ़ी दिखाई पड़ेगा आपको म्यूराल। इनफैक्ट चर्चेज जो है they are known for their beautiful execute execute murals, बहुत बारीकी से बनाए गए पिक्चर्स होते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो आपके पास वोकैब में भी आ गया, मोरल आ गया, Noun के रूप में देखा, moral, moral, moral and mural, ठीक है। और मोरल्स के बारे में तो मैंने बात कर ही ली है। तो जो आपको प्रिंटेड दिखाई पड़ रहा है, जो आपको टाइप्ड है मटेरियल, आ, वो भी देखिएगा, और मोरल और म्यूराल जो आपके पास ही है इसको भी राइट डाउन कर लीजिएगा अपने नोट्स में। नेक्स्ट पार्ट पे जाएंगे हम लोग, और नेक्स्ट वर्ड हमारे पास है मिनट। जब हम मिनट की बात करते हैं तो कहेंगे सर ये तो बिल्कुल ही ठीक है, मिनट में क्या प्रॉब्लम है? तो मिनट का एक मतलब तो है each of the sixty parts of an hour, एक घंटे का साठवां भाग जो होता है। और अगर हम कहेंगे मिनट्स तो इसी का जो प्लूरल फॉर्म है, प्लूरल फॉर्म है, ठीक है। नाउ मिनट्स जो आपको बैठक में लिए गए निर्णयों का लिखित विवरण, जिसको हम कहते हैं the minutes. Now a written record of what is said and decided at a meeting. Now now इसको समझेंगे कैसे हम? आ, जब मान लीजिए एक मीटिंग हो रही है, एक मीटिंग चल रही है और आईएएस ऑफिसर जो है आ, बातचीत कर रहे हैं, तो वो नोट्स नहीं बनाएंगे, तो वहाँ पे बैठे होते हैं स्टेनोग्राफर्स होते हैं, पीएच बैठे होते हैं, तो वो आईएएस ऑफिसर्स ने क्या क्या कहा, क्या क्या निर्णय लिए गए या क्या क्या बोला गया, उसको वो लिख लेते हैं, स्टेनो के थ्रू लिख लेते हैं, और बाद में वो सभी मिनट्स जो है सभी ऑफिसर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाते हैं। और ये आपने देखा होगा आ, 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 कोर्ट में एक व्यक्ति जो है टाइप करता रहता है, वो क्या टाइप कर रहा है, मिनट्स टाइप कर रहा है। या आपने देखा होगा पार्लियामेंट, हमारी जो नई पार्लियामेंट है वो तो अभी आ, वहाँ पे भी देखेंगे, और जो पुरानी पार्लियामेंट है वहाँ भी in the well of the house कुछ लोग जो है टाइपिंग कर रहे होते हैं। तो जो जितने एमपी जो है आपस में बातें कर रहे हैं, अपने आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं, उनको टाइप किया जाता है। तो किसी मीटिंग में जो कही गई बात है या किसी मीटिंग में जो लिए गए निर्णय है, इसका जो रिटन रिकॉर्ड होता है इसे कहा जाता है मिनट्स। तो मान लीजिए हम एक मीटिंग कर रहे हैं, हम सब साथ के लोग हैं, तो मैंने कहा Ravi you will write down the minutes, आप लिखोगे मिनट्स क्या होता है। तो उस केस में मिनट वर्ड का यूज नहीं होगा, मिनट आ सकता है जो कि सिक्सटीथ पार्ट है आ, एक आवर का, और वो ट्वेंटी मिनट्स थर्टी मिनट्स वाला पार्ट है। Who is going to take the minutes, मतलब write them. I wrote up the minutes of the meeting and circulated them by email. तो मीटिंग में क्या क्या हुआ, क्या क्या बोला गया, क्या क्या निर्णय ले गए, उसका रिटन रिकॉर्ड है, दैट इज कॉल्ड मिनट्स। उस केस में कभी भी वर्ड हम मिनट का यूज नहीं करते और जनरली हम इसको द मिनट्स करके यूज करते हैं, द मिनट्स, ठीक है। आ, तो ये काफी एक नॉलेज सेंट्रिक आपका जो पार्ट है, आ, जैसे मैंने कहा इस वीडियो में, ये काफ़ी नॉलेज सेंट्रिक है और आपकी नॉलेज को काफ़ी एनहेंस करने की पावर रखता है। नेक्स्ट वर्ड पे चलेंगे, दैट इज कलर। अब कलर आप बोलोगे सर कलर क्या होता है? कलर तो रंग होता है, डेफिनेटली रंग होता है, ह्यू मैंने बोला है। और सेकंड, अ, जो कलर्स आएगा, अ, देयर आर डिफरेंट कलर्स, कई रंगों के लिए आ जाएगा। तो ये वाला जो है इसी का प्लूरल फॉर्म है। लेकिन जब हम बात करते हैं केवल कलर्स की, तो of team and country, colours used on clothes, flags etcetera to represent a team, school, political party और कंट्री। तो भारत के, अ, the players will go with their colours, भारतीय खिलाड़ी जो है, जो खिलाड़ी हैं वो अपने झंडों के साथ आगे जाएँगे। तो फ्लैग्स हो सकते हैं जो कलर्स यूज किए जाते हैं। इस मीनिंग में कभी भी जो है आप कलर का यूज नहीं कर सकते। कलर ब्लैक है, वाइट है, ब्लू है, पिंक है, इसके लिए आप कलर लगाइए। लेकिन जब कलर जो क्लोथ्स में यूज करते हैं, फ्लैग्स में यूज करते हैं और जो ये रिप्रेजेंट करते हैं किसी टीम को, किसी संगठन को, किसी देश को, किसी ऑर्गेनाइजेशन को, तो उस केस में हम कलर्स कहेंगे। जैसे club colours, school colours, team colour. अब स्कूल कलर, टीम कलर नहीं आएगा, टीम कलर्स आएगा। स्पेन नेशनल कलर्स। अब जो राष्ट्र को किसी वो रंग जो कि, अ, फ्लैग्स पर, कपड़ों पर होते हैं और किसी चीज को रिप्रेजेंट करते हैं, उस केस में हम इसको यूज करते हैं कलर्स। ठीक है ना, जो ये वर्ड ह्यू है हमारे पास, इसको और देख लेते हैं। ह्यू, आ, एक ह्यू बिलीफ और ओपिनियन। तो ह्यू का एक मतलब तो कलर है, ये एडिशनल चीज है। हमारा जो, अ, मोटिव, जो आज का ऑब्जेक्टिव है इस वीडियो का, वो कलर और कलर्स को देखना है। ठीक है, तो आपके पास ह्यू आ गया, दैट इज, अ, बिलीफ और ओपिनियन, सपोर्टर्स और सपोर्टर्स ऑफ एवरी पॉलिटिकल ह्यू। तो, अ, मेरा भी क्लासरूम है तो उसमें डिफरेंट, अ, ह्यूज के लोग जो हैं बैठते हैं। आ, कोई समाजवादी पार्टी की विचारधारा का है, कोई बीजेपी की विचारधारा का है, कोई कांग्रेस की विचारधारा का है, कोई बीएसपी की विचारधारा का है, अलग-अलग विचारधाराओं के लोग बच्चे बैठते हैं। ठीक है, ह्यू हो गया। और एक आपने सुना होगा ह्यू एंड क्राई, एक ईडियम है ये, आ, किसी मुद्दे का प्रबल सार्वजनिक विरोध, स्ट्रांग पब्लिक प्रोटेस्ट। बस, तो बहुत ज़्यादा आजकल हल्ला गुल्ला चल रहा है, किसान आंदोलन कर रहे हैं, स्टूडेंट्स आंदोलन कर रहे हैं, और, अ, तो ये ह्यू एंड क्राई। तो अब वोकैब वाले पार्ट को देखते चलिएगा, वोकैब का एक वर्ड आपको बहुत ऊपर या फिर रेस से बाहर कर सकता है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, and that is spectacle. Spectacle actually is a, प्रभावशाली दृश्य, व्हाट अ स्पेक्टिकल। तो जब मैच होता है तो उसके बाद फा-, जो फायर क्रैकर्स यूज किए जाते हैं, फायर वर्क्स जो यूज किया जाता है, व्हाट अ स्पेक्टिकल, कितना बढ़िया दृश्य है। या किसी शादी में गए और जो लड़के लड़की का जो प्रवेश है बड़े ही प्रभावशाली तरीके से किया गया, खूब पैसा फूका गया, तो आप कहोगे व्हाट अ स्पेक्टिकल। तो स्पेक्टिकल्स, अ, इसी का प्लूरल नंबर बन सकता है, लेकिन जब हम चश्मे की बात करेंगे तो केवल स्पेक्टिकल्स ही आएगा। तो ये वाला, ये और ये सिंगुलर है और ये प्लूरल है, लेकिन जब हम आई ग्लासेस की बात करेंगे तो हम स्पेक्स की ही बात करेंगे, स्पेक्टिकल्स की ही बात करेंगे। आ, उस मीनिंग में स्पेक्टिकल का यूज जो है नहीं किया जा सकता। आई होप कि आ, बहुत स्लो पेस पे चल रहे हैं हम लोग और आप इसको इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड आपके पास है लेटर।
अब लेटर जो होता है क्या होता है, अक्षर होते हैं, A B C D E F, लक्ष्य अक्षर, और रिटन और printed sign that that represents a sound. तो इसी का प्लूरल नंबर क्या हो गया, लेटर्स। अब आपके पास चिट्ठी भी है और रिटन मैसेज चिट्ठी, तो इसका इसका भी Noun क्या हो गया, प्लूरल हो गया। हमें कल तीन लेटर्स मिले थे, तो A B C D E F ये भी लेटर है और चिट्ठियां भी हैं। थर्ड मीनिंग आपको आ, एक और दिखा देता हूँ, एपिस्टल, अ लॉन्ग और इम्पोर्टेंट लेटर। तो इसको वोकैब के पार्ट से देख लीजिएगा, जहां जहां पॉसिबल है आ, मैंने वोकैब को भी यहाँ पे इंक्लूड किया हुआ है, ठीक है। एपिस्टल इसका सिनोनिम है आपका, एक बस एक लॉन्ग और इंपॉर्टेंट लेटर के लिए यूज किया जाता है, लेकिन लेकिन लेटर का सिनोनिम है ये ना। जब हम बात करते हैं लेटर्स की, लर्निंग, लर्निंग ज्ञान, ठीक है। आ, जैसे आपने देखा होगा अ मैन ऑफ लेटर्स, तो काफी विद्वान पुरुष, काफी ज्ञानी पुरुष, काफी साहित्यिक व्यक्ति, a man who is a writer और हु राइट्स अबाउट लिटरेचर, या जिसे बहुत नॉलेज है किसी भी सब्जेक्ट को लेकर, अ मैन ऑफ लेटर्स, ठीक है। Now the letter of the law, कुछ ईडियम्स यहाँ पे लिए, तो पहले तो आप इसको कंफर्म कर लीजिएगा, जब लर्निंग की बात आएगी तो ये दोनों तो इन दोनों के ही प्लूरल नंबर है, लेकिन जब लर्निंग की बात आएगी तो आपको लेटर्स ही लिखना पड़ेगा। इस केस में आप लेटर भी लिख सकते हैं सिंगुलर फॉर्म में और लेटर्स भी लिख सकते हैं। एपिस्टल आपके पास और लिखा हुआ है, लेकिन लर्निंग की बात आएगी तो हमें लेटर्स ही लिखना है, ठीक है। तो अ मैन ऑफ लेटर्स काफी ज्ञानी व्यक्ति, और जनरली ये राइटर्स और उनके लिए आता है जो लिटरेचर के बारे में काफी जानते हैं, लिखते हैं, ठीक है। आ, एक नया है the letter of the law, लकीर के फकीर, जैसा कानून में लिखा गया बिल्कुल वैसा। द जज stuck to the letter of the law and jailed her. कई बार क्या होता है कि कुछ परिस्थितियां ऐसी होती हैं जो क्राइम को नो क्राइम बना देती हैं। एक व्यक्ति ने चोरी इसलिए करी कि उसकी माँ बीमार थी और उसके पास दवाई के पैसे नहीं थे, तो इस केस में थोड़ा सिंपैथेटिक व्यू जज को लेना चाहिए था, लेकिन द जज stuck to the letter of the law. जज ने लिखा कि चोरी की सजा तीन साल है, तो उसे तीन साल दे दिया। उसने आ, कोई भी सहानुभूतिपूर्ण रवैया जो है आ, जो आरोपी है उसके उसके लिए नहीं लिया। तो the letter of the law, लकीर के फकीर, ये ईडियम है। टू द लेटर शब्दशः, verbatim, I followed the instruction to the letter, जैसा लिखा था बिल्कुल वैसा। तो इसी मीनिंग में जो है शब्दशः, वर्ड फॉर वर्ड, वर्बैटिम, वर्बोस मैंने बोल दिया होगा शायद, वर्बैटिम शब्दशः, I will follow your orders verbatim, जैसा आपने कहा बिल्कुल वैसा, ना एक परसेंट इधर ना एक परसेंट उधर, ठीक है। तो टू द लेटर, ये कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन है आपके पास।
Next we come to custom. अब जब हम कस्टम पे बात करते हैं तो प्रथा, रीति रिवाज, चलन हमारे यहाँ कस्टम है और इसी का जो प्लूरल नंबर है वो कस्टम्स है, ठीक है। अब जब हम कस्टम की बात करते हैं, रीति रिवाज, तो ये पूरे समूह, कई लोगों के बारे में होती है। और एक वर्ड और आता है हैबिट। हैबिट जो होता है वो एक व्यक्ति का हुआ, और अगर समूह की बात की जाए तो वो कस्टम होगा। तो अगर पूरे समुदाय में लोग सुबह उठ के जो है चाय पीते हैं तो वहाँ पे एक कस्टम है। अगर एक व्यक्ति सुबह उठ के चाय पीता है और चाय नहीं पीते तो ये उसकी हैबिट है। तो हैबिट कैसी होती है? इंडिविजुअल, एक व्यक्ति की होगी, और कस्टम जो होगा पूरे कम्युनिटी का, सोसाइटी का, समाज, समाज का, समुदाय का होगा। और इसी का जो प्लूरल फॉर्म है वो है कस्टम्स। लेकिन अगर आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं तो कस्टम्स ऑफिसर बनना चाहोगे, उस case my brother is a customs officer, not custom officer. हम अफगानिस्तान में नहीं रहते, तालिबान की, तालिबान में होते हैं जो महिलाओं को पिटाई करते हैं, अगर उनकी बॉडी का कोई भी पार्ट दिखाई पड़ जाए तो वो होते हैं रीति रिवाज का पालन करने वाले अधिकारी। लेकिन इंडिया जहाँ पे कि बहुत अधिकार दिए गए हैं नागरिकों को, महिलाओं को भी, पुरुषों को भी, वहाँ पे ऐसा नहीं है कि कस्टम ऑफिसर तुम्हारे हाथ दिख रहे हैं चटाक मार दिया। Customs officer, my brother is a customs officer होगा। ड्यूटीज ऑन गुड्स एक्सपोर्टेड और इंपोर्टेड। कई स्टूडेंट्स हैं जिनको मैं जानता हूं जो कस्टम्स ऑफिसर हैं, कस्टम्स डिपार्टमेंट होगा, कस्टम डिपार्टमेंट नहीं होगा, ठीक है। तो आ, सीमा शुल्क के लिए हम इस पर आ जाएंगे। Then we come to manner. अब मैनर का मतलब क्या होता है? तरीका। आई मैनर मतलब किस तरीके से, how how do you do it. और इसका जो प्लूरल नंबर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा मेथड्स, ठीक है। लेकिन जैसा हमारे पास बिहेवियर आया, मैनर्स प्लूरल, समाज में सही माने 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 जाने वाला व्यवहार, सही माना जाने वाला व्यवहार। अभी हम लोगों ने मोरल्स देखा था, मोरल्स देखा था, अब मैनर्स आ गया। तो जब हम बिहेवियर की बात करेंगे तो फिर हमारे पास मैनर्स ही लिखना पड़ेगा। उस केस में हम सिंगुलर फॉर्म का यूज नहीं कर पाएंगे। आ, कर सकते हैं, मैनर का सिंगुलर फॉर्म में यूज किया जाता है, लेकिन तब इसका मतलब होता है तरीका, प्रणाली, आप किस तरीके से ये घी बनाते हैं, आप किस तरीके से ये नोट्स तैयार करते हैं, आप किस तरीके से आ, साइकिल चलाते हैं, तो ये सब आएगा। It is bad manners to show the sole of soles of your feet, ये एग्जाम्पल बार बार आ रहा है, ठीक है। Next word is arm. Arm की बात करता हूं तो भुजा, और भुजा अपर लिम्ब, और जो पैरों के लिए आता है वो आता है लोअर लिम्ब, लोअर लिम्ब, ठीक है। तो आर्म्स आ गया। लेकिन जब हम बात करते हैं वेपन्स की तो केवल आर्म्स का यूज करेंगे, उस केस में हम ये वाला वर्ड यूज नहीं कर सकते। तो ये तो सिंगुलर नंबर है और इसी का जो प्लूरल नंबर है वो आर्म्स है। लेकिन जब वेपन्स की बात करेंगे तो आर्म्स का ही यूज करेंगे हम लोग। नेक्स्ट में चलते हैं इफेक्ट और इफेक्ट्स।
किसी चीज का प्रभाव या परिणाम, what is the effect of the smoking and, uh, effect of the smoking, what is the effect of global warming, effect प्रभाव या परिणाम, रिजल्ट जो निकल के आता है वो है, और इसी का प्लूरल नंबर है इफेक्ट्स। लेकिन अगर हम इस मीनिंग में आते हैं व्यक्तिगत संपत्ति, चल संपत्ति, personal possessions, belongings, take your effects and move from the class, जितना सामान है अपना उठाओ भागो यहाँ से, तो उस केस में हमें केवल इफेक्ट्स का ही यूज करना पड़ेगा। क्या हम इफेक्ट्स का यूज इस मीनिंग में कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। ये सिंगुलर है और ये प्लूरल है। There are different effects, there are many effects of global warming, global warming के कई प्रभाव हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं पर्सनल पोजेशंस, जो आपके पास चीजें हैं जिनको आप लेके जा सकते हैं, मूवेबल्स जिनको आप लेके जा सकते हैं, आ, वो आपके कहलाएँगे इफेक्ट्स। ठीक है। नाउ पार्ट, पार्ट क्या होता है? भाग होता है, a पीस और फीचर ऑफ समथिंग, और इसी का प्लूरल नंबर क्या बन जाएगा? पार्ट्स बन जाएगा। बिल्कुल बढ़िया। लेकिन इसको देखिएगा एबिलिटीज, अब ये कुछ ऐसे मीनिंग्स हैं जो, आ, एक सीरियस एस्पिरेंट को, किसी भी जॉब के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, किसी भी कंपटीशन के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, आपको डिफरेंट चीज़ों को देखना ही पड़ेगा। तो एबिलिटीज का थोड़ा सा, आ, मतलब यूज शायद आपने ना सुना हो, लेकिन इसको देखिएगा, आ, man woman of many parts, इसका मतलब नहीं है वो दिल्ली का भी है, आगरा का भी है, लखनऊ का भी है, प्रयागराज का भी है और, अ, कश्मीर का भी है, ऐसा नहीं है। Uh, he is a man of many parts, he was a man of many parts, writer, literary critic and historian. कई एबिलिटीज थी उसके अंदर। Someone who is able to do many different things. तो my mother is a woman of many parts, मेरी माँ कई काम कर सकती है, खाना बना सकती है, कपड़े धो सकती है और समय आने पर मुझे ठीक तरीके से रास्ते पर भी ला सकती है। ऑफ कोर्स पापा को तो रास्ते पर रखती ही है। तो my mother is a woman of many parts, कई योग्यताओं वाली महिला। A man of many parts, एक कई योग्यताओं वाला व्यक्ति। जब हम बात करेंगे एबिलिटीज की तो हमें केवल पार्ट्स ही लिखना होगा। यहाँ पे मैनी की वजह से नहीं, अगर ना भी हो तब भी, अ, यूज ऐसे होता है तो, अ, अ, एबिलिटीज दिखानी है तो आपको पार्ट्स यूज करना पड़ेगा। ठीक है। नाउ इसको देखिएगा जरा, अ, अ, ये कुछ एक्सप्रेशंस हैं जो आपको जानने हैं। इन पार्ट्स, इन पार्ट्स का मतलब क्या होता है देख लीजिएगा, कुछ हिस्सों में। The film is very violent in parts, मतलब, अ, पूरी मूवी तो बहुत वायलेंट नहीं है, लेकिन, अ, कुछ सीन्स हैं जो बहुत ज़्यादा वायलेंट हैं और बहुत, अ, ओपन है, मतलब बहुत क्लियर है। अगर वो गोली मार रहा है तो उसकी किडनी बाहर निकल के, उसके, अ, जो गट्स हैं वो बाहर निकल के आ रहे हैं, तो कुछ ज़्यादा ही इन पार्ट्स, मतलब पूरे एंटायरली नहीं, कंप्लीटली नहीं, इन पार्ट्स। ठीक है, आ, ठीक है। नाउ इन पार्ट क्या होता है? आंशिक रूप से, पार्टली नॉट कंप्लीटली। His reluctance to help could in part partly be explained, मतलब कंप्लीटली तो नहीं, uh, be explained by his poor eyesight. एक एग्जाम्पल लिखा मैंने, इन पार्ट।
I am in part ready, I am partly ready, मतलब नॉट कंप्लीटली रेडी। एंड इन पार्ट्स, कुछ हिस्सों में, मान लीजिए in certain parts of Agra, in certain parts of Delhi, मतलब पूरे आगरा में नहीं, पूरे दिल्ली में नहीं। लेकिन अगर ये इन पार्ट, ये चीज़ें जो है ना, क्लोज टेस्ट है आपका, फिलर्स हैं, यहाँ पे बहुत एसेंशियल हो जाती हैं। और वहाँ पे मोस्टली मेरे बताने पर या बुक में आंसर देखने के बाद आपको पता लग जाएगा कि आंसर क्या है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कंपटीशन में जब आप एग्जाम्स के लिए अपीयर होते हैं तो आपके पास ये इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। तो इन पार्ट भी सही है, पार्टली आंशिक रूप से, पार्शियली, पार्टली, सॉरी पार्टली जो है पार्शियली भी है। He is in part blind, वह आंशिक रूप से uh, अंधा है, मतलब पूरा अंधा नहीं है, उसे कुछ दिखता है लेकिन बहुत कम दिखता है, ठीक है। तो इन पार्ट और इन पार्ट्स देखा, अ मैन या वुमेन ऑफ मैनी पार्ट्स, कई योग्यताओं वाला महिला या पुरुष, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, एंड फ्रूट एंड फ्रूट्स, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। और uh, हम इनफॉर्मल लैंग्वेज में uh, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने फैमिली में क्या लैंग्वेज यूज करते हैं, दैट्स अ डिफरेंट पार्ट, वो एक अलग भाग है। लेकिन फॉर्मल लैंग्वेज में देखते हैं, फ्रूट फल, the part of the plant that consist of seeds and a soft inner part. और मान के चलिएगा कि नॉर्मली जब हम फल की बात करते हैं तो इसको सिंगुलर फॉर्म में लिखा जाता है, और जब हम प्लूरल फॉर्म में लिखते हैं, वेजिटेबल्स लिखते हैं तो वेजिटेबल्स लिखा जाता है। तो फ्रूट एंड वेजिटेबल्स, तो और क्योंकि अनकाउंटेबल Noun है ना। सेकंड मीनिंग देखिएगा, अब इसके मीनिंग्स में बड़ा ये चेंज कर लेता है, वो ये है अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ फ्रूट। इस केस में काउंटेबल Noun है, ये भी फल ही लिखा हुआ है। जब मैं जनरली बोलता हूँ ज्यादा फल खाओ, ईट मोर फ्रूट, मैनी फ्रूट्स नहीं। अगर मैं बोलता हूँ मैनी फ्रूट्स तो मेरे मतलब है कई प्रकार के फल। मेरे पास गुआवा भी है, मेरे पास पोमेग्रेनेट भी है, मेरे पास बनाना भी है, मैंगो भी है, अमरूद भी है, अनार भी है, आड़ू भी है, मैनी मैनी फ्रूट्स, ठीक है। विशेष प्रकार के फल की बात करेंगे तो हम ये कहेंगे, लेकिन जब जनरली फल की बात करेंगे, फल स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है, तो मैंने ये नहीं बात कहा कि आम अच्छा होता है, सेब अच्छा होता है। तो अगर मैं आम या सेब कहता हूँ तब मैं फ्रूट्स का यूज कर सकता हूँ उस केस में, लेकिन अगर मैं नॉर्मली फल बोल रहा हूँ तो ये वर्ड फ्रूट ही रहेगा, ठीक है। और आ, इसका थर्ड मीनिंग किसी काम का अच्छा परिणाम, the fruits of my labour, countable Noun है, the results of my hard work. लेकिन जब हम फ्रूट्स की बात करते हैं, पर्टिकुलर फ्रूट्स और गुड रिजल्ट्स, इसी मीनिंग में ये आते हैं। मतलब आ, अब ध्यान दीजिएगा, अगर हम अलग-अलग प्रकार के फलों की बात कर रहे हैं तो ये काउंटेबल Noun है, जनरली हम फल की बात कर रहे हैं तो ये अनकाउंटेबल Noun है, इस केस में इसका प्लूरल नंबर नहीं बनाया जाता। तो जब हम कहते हैं फल की दुकान तो क्या बोलेंगे, फ्रूट शॉप या फ्रूट शॉप? फ्रूट शॉप। ऐसा नहीं लिखा है कि आम की दुकान या सेब की दुकान, एक फल की दुकान पे सभी प्रकार के फल मिलते हैं तो फल की दुकान बोलेंगे, तो एक विशेष प्रकार के फल की दुकान हम नहीं बोलेंगे।
विशेष प्रकार का फल काउंटेबल Noun, नॉर्मली फल बोला अनकाउंटेबल Noun. और फल की इच्छा मत किए जा, कर्म किए जा, तो फल की इच्छा यहाँ पे आम की इच्छा नहीं कर रहा हूं मैं, मैं अच्छे परिणाम चाहता हूं कि अगर मैं परिश्रम कर रहा हूं तो उस परिश्रम का परिणाम सफलता निकलना चाहिए, द फ्रूट्स ऑफ माई लेबर। तो यहाँ पे, अ, ये मीनिंग इसके आते हैं फ्रूट्स में। और ये तो अनकाउंटेबल Noun है, इसका प्लूरल नंबर नहीं बनाया जा सकता। ना वेजिटेबल को लेते हैं हम लोग, वेजिटेबल, आ, सब्जी तरकारी भाजी। और ये ध्यान दीजिएगा जो मैंने आपको अंडरलाइन करके दिया, हम ऐसे यूज करते हैं, ज्यादा सब्जियां खाओ, ईट मोर वेजिटेबल्स, मोर वेजिटेबल नहीं, वेजिटेबल वाले केस में वेजिटेबल्स ही यूज करना पड़ेगा और फल वाले केस में फल फ्रूट यूज करना पड़ेगा। तो इसको तो आप बिल्कुल चेक कर लीजिएगा कि ये वाला क्या पार्ट है। अब जब हम गए वेजिटेबल पे, सब्जी तरकारी भाजी जो भी है, आ, ये हो गया। सेकंड ऑफेंसिव, एक व्यक्ति जो जीवित तो है लेकिन मानसिक रूप से निष्क्रिय है, he has become a vegetable. Definitely मैं यहाँ पे तुरई लौकी की बात नहीं कर रहा, एक व्यक्ति जो person who is alive but not showing any sign of brain activity, पड़ा हुआ है ऐसे ही, तो ही हैज बिकम अ वेजिटेबल। थोड़ा अपमानजनक शब्द है ये, आ, आपको बहुत सोच समझ के यूज करना चाहिए किसी के लिए, ठीक है। ये सेकंड मीनिंग है और ये एडिशनल इंफॉर्मेशन में है, हमारे पास जो ग्रुप चल रहे हैं उसमें वेजिटेबल है ही नहीं। Next, a person who has a boring life, since losing my job I have I have been a vegetable. अब डेफिनेटली मैं यहाँ पे आलू प्याज मिर्च की बात या आ, आ, गोभी की बात नहीं कर रहा हूँ। इन मीनिंग्स में देखिए, ठीक है। और देखते हैं, fruit is uncountable when used in general sense, जैसा मैंने बताया, आ, आप देखिएगा सी करेक्ट और एक्स मतलब incorrect. He doesn't like eating fruit, आप उस केस में he doesn't like eating fruits नहीं कह सकते। Now vegetables is used in plural form when used in general sense. तो फ्रूट एंड वेजिटेबल्स जो मैंने आपको अंडरलाइन करवा दिया, ठीक है, he doesn't like eating vegetable सही है, and he doesn't like eating vegetable ये इनकरेक्ट है। तो इन दोनों, आ, जो, आ, यहाँ पे आपको दिखाई पड़ रहा है जनरल सेंस में जब यूज किया जाएगा तो आपको, आ, फल के केस में फ्रूट और सब्जी के केस में वेजिटेबल्स लिखना पड़ेगा। Now fruit is used as a countable noun when talking about a particular type of fruit. Mango fruits, अब यहाँ पे देखिएगा वर्ड लगाया आम के फल, तो विशेष प्रकार के फल की बात कर रहे हैं तो उस केस में फ्रूट्स लगा सकते हैं, ठीक है ना। As a noun modifier vegetable is used. आपको मैंने Noun एडजंक्ट के बारे में बताया हुआ है, जैसे वेजिटेबल सूप, अब यहाँ पे वेजिटेबल्स नहीं लगाओगे, वेजिटेबल, वेजिटेबल्स ऑयल नहीं लगाओगे, जैसे वेजिटेबल सूप नहीं लगाओगे, ये इनकरेक्ट है, uh, ये दोनों करेक्ट है। तो यहाँ पर आपके लिए काफी कुछ सीखने समझने को है, आप इसको देख लीजिए। और अगर आपको लगता है कि ज़्यादा ही इंफॉर्मेशन मेरे ऊपर डाउनलोड हो रही है तो इसको थोड़ा सा, आ, होल्ड करिएगा।
ठीक है, आगे बढ़ेंगे हम लोग, आ, कुछ और मीनिंग को भी ले लेते हैं। बियर फ्रूट, द फ्रूट या फ्रूट्स ऑफ समथिंग, फॉरबिडन फ्रूट, आ, कुछ इडियोमेटिक एक्सप्रेशंस हैं आ, जिनको हम जान लेते हैं, क्योंकि जितना संभव है उतना पढ़िए। बियर फ्रूट मतलब सफल होना, टू हैव अ सक्सेसफुल रिजल्ट। और इस कॉजेटिव वर्ब्स के केस में अगर आप जाएं, जो हम लोगों ने टॉपिक किया हुआ है, तो बियर, बोर एंड बॉर्न, सहन करना, बर्दाश्त करना, बियर, बोर, बॉर्न जन्म देना, और बोर करना, उबा देना, किसी में होल करना, वो भी है। लेकिन वहीं पर आपके पास जो बियर फ्रूट आता है, इसकी bear fruit, your efforts will bear fruit, आपके प्रयासों को सफलता मिलेगी। तो आ, ये वाला देखिएगा, ये क्या मतलब क्या होता है, सहना, जन्म देना नहीं। तो लेकिन जब हम सफल होने वाले केस में बियर फ्रूट को यूज करते हैं तो इसकी थर्ड फॉर्म बॉर्न फ्रूट है। Bore fruit, my efforts bore fruit, मतलब मेरे प्रयासों को सफलता मिली। बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है, और uh, क्योंकि सब कुछ लिखा हुआ है आपके लिए तो आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। You need not take a lot of notes, केवल समझने पर ध्यान लगाना है आपको, ठीक है। uh, ये क्वेश्चन हम लोगों के पास था because the economic reforms initiated in 1991 have borne fruit. जो आर्थिक सुधार शुरू किए गए थे उन्नीस सौ इक्यानवे में, वो सफल हो चुके हैं। तो हैव बॉर्न, अब सब्जेक्ट क्या है, रिफॉर्म्स है, तो हैज नहीं आएगा। अब हैव बर्न फ्रूट, जला दिया है फ्रूट को, ये तो मतलब नहीं है। हैव बीन बॉर्न, ये पैसिव वॉइस है, पैसिव वॉइस में आप ऑब्जेक्ट नहीं रख सकते। Have been bearing the fruit, सफल हो रहे हैं, ये भी सही है, और इंग्लैंड भी सही है। इसका आंसर हमने इंग्लैंड मार्क किया था। आगे बियर फ्रूट हो गया। Now the fruits of something, किसी कार्य के अच्छे परिणाम। The book is the fruit या fruits of years of research, बहुत वर्षों के परिणाम है। एंड फॉरबिडन फ्रूट, इसको मत छूना, बचपन में कहा उधर मत जाना, अब क्योंकि मना कर दिया गया है इसलिए इसको देखने का ज्यादा मन कर रहा है। छोटे बच्चे को बोलिए ओए ये मत छुइयो, वो वही छुएगा। तो वो फॉरबिडन फ्रूट है, निषिद्ध होने के कारण वांछनीय लगने वाली वस्तु। A thing that is not allowed and therefore seems very attractive. मना क्यों किया गया, इसमें क्या है जो हमें नहीं पता है। तो फॉरबिडन फ्रूट मतलब को, कोई भी चीज जो मना कर दी गई है इसलिए ज्यादा अच्छी लग रही है। ये मत देखियो, ये तो मत जाइयो, और क्या देखते हैं, हम भी देखते हैं क्या है। तो ये फॉरबिडन फ्रूट के बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है ना। आ, इस प्रकार से हम लोगों ने ग्रुप एच को कंप्लीट किया। ग्रुप एच को आ, इन वर्ड्स को मैंने अलग अलग वेरिएशन में दिखाया और जहां भी पॉसिबल था तो हम लोगों ने एडिशनल इन्फॉर्मेशन को भी हैंडल किया यहाँ पे। अभी इसी वीडियो में हम लोग ग्रुप आई में भी जाएंगे और ग्रुप आई में हमारे पास जो अब ये ग्रुप एस से एंड थोड़ा सा अलग है, यहाँ पे सिंगुलर में वन मीनिंग है। ऑफ कोर्स कई केसेज में कुछ अलग अलग मीनिंग्स भी आए, लेटर में दो मीनिंग आ गए, प्रोविजन में तीन मीनिंग थे सिंगुलर, सिंगुलर फॉर्म में।
ठीक है, तो वो आप समझ लीजिएगा, जनरल कैटेगरी बनाई गई है। आप group I, two plural forms different in meaning, एक वर्ड होगा जिसके दो प्लूरल फॉर्म्स होंगे और दोनों के मीनिंग अलग-अलग होंगे। ये और भी इंटरेस्टिंग है, तो आप इसको भी एंजॉय करिए और हम इसको यहीं पर डिस्कस कर रहे हैं, इसी ग्रुप में डिस्कस करते हैं। Group I, two plural forms different in meaning. अब इसमें डाई जो वर्ड है, एक तो डाई का कहना सर, डाई का मतलब तो मरना होता है, वो वर्ब की तरह होता है, यहाँ पर हम Noun की तरह यूज कर रहे हैं, डाइज एंड डाइस। अब मान लीजिए डाइस के साथ जो वर्ब लगाएँगे वो तो प्लूरल आएगी, लेकिन डाइस के साथ आप कंफ्यूज हो जाएँगे कि सर ये वर्ड क्या है, डाइस, तो डाइस के साथ जो वर्ब आनी है वो प्लूरल आनी है। इंडिसेज और इंडेक्सेज का जो सिंगुलर नंबर है वो इंडेक्स है, तो कब इंडिसेज यूज किया जाए, कब इंडेक्स यूज किया जाए। पेंस, पेंस प्लूरल नंबर है, पेनीज प्लूरल नंबर है, पेनी सिंगुलर नंबर है। ब्रदर, ब्रदर्स और ब्रदर, तो ब्रदर्स के बारे में कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी को, लेकिन ब्रदर के साथ हम क्या लगाएँ, इज लगाएँ, आर, मतलब प्लूरल वर्ब लगाएँ, प्रोनाउन प्लूरल लगाया जाएगा। तो इस केस में देखिएगा, थोड़ा मैंने कलर चेंज किया है यहाँ पे, आ, अभी कलर चेंज नहीं है और अब आपका कलर चेंज हो गया, ठीक है। तो इसको भी हम देखते हैं आखिर ये है क्या, और ये भी इंटरेस्टिंग है। नाउ डाई पे आते हैं। डाई का मतलब होता है ठापा या सांचा, एक ब्लॉक होता है, मेटल ब्लॉक, जो कि अलग अलग प्रकार के साइज शेप बनाने के लिए यूज किया जाता है। एक एग्जाम्पल मैंने ये दिया है, तो ये मैंने बना रखे हैं, डाई बना रखे हैं, डाई। तो जब भी मुझे ऐसा कुछ बनाना है तो इसी में लगा दूँगा मैं और काम हो जाएगा। और एक होता है पासा। अब आपने महाभारत देखी होगी, शकुनी को देखा होगा तो वो पासे फेंकता है, और या तो आप लूडो खेलते होंगे तो आप ये भी जो है डाई है आपका, डाई। अब प्रॉब्लम है इस केस में जो प्लूरल नंबर है वो डाइज है। नॉर्मली जैसे ही हम ये वर्ड देखते हैं तो हमारे पास जो क्या आता है, आ, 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 वर्ब की तरह इसको परसीव करते हैं हम लोग, और इस केस में जो सिंगुलर नंबर है वो डाइस है, पाँच से। तो अगर एक से ज़्यादा है तो क्या कहलाओगे, डाइस नहीं डाइस। और अगर एक से ज़्यादा ब्लॉक्स हैं हमारे पास तो डाइस, ठीक है। तो ये मैंने आपको दिखाने की कोशिश करी, शायद आपको कुछ समझ में आ जाएगा, शायद आ, शायद मैंने बोला है, आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। तो आ, ये एक्सपेक्ट करना कि आप पहली बार में इनको सीख लेंगे, थोड़ा कुछ ज़्यादा ही ओवर, मतलब ओवर पेसिमिस्ट ऑप्टिमिस्टिक है आप। तो अगर आप इसे सेकंड टाइम देखें या थर्ड टाइम अपने नोट्स को ही देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ने और आ, एक ईडियम है यहाँ पे, द डाई इज कास्ट, इसका मतलब भाई फैसला हो चुका है, अब निर्णय बदला नहीं जा सकता। अब डाई बन गई है, जैसी बन गई है ऐसा ही आकार बनेगा, अब इसे चेंज नहीं करेंगे।
The die is cast, फैसला हो चुका है, आप ही हमारे कप्तान हो, तुम, तुम्हें रोना है रोते रहो, but the die is cast, the die has been cast. तो ये वाला पार्ट हो गया आपका। नेक्स्ट फॉर्मूला। अब, अब फॉर्मूला का जो प्लूरल नंबर बनाएंगे फॉर्मूला ही बनता है, लेकिन कुछ केसेस में फॉर्मूली बनता है, फॉर्मूली, ठीक है। तो और जो फॉर्मूली है वो जनरली साइंटिफिक लैंग्वेज में, आ, यूज किया जाता है, टेक्निकल लैंग्वेज में यूज होता है। तो नॉर्मल लाइफ में हम क्या यूज करते हैं, फॉर्मूलाज यूज करते हैं, और टेक्निकल लैंग्वेज में, साइंटिफिक लैंग्वेज में हम लोग फॉर्मूली यूज करते हैं। आपके जो मैथ्स के टीचर्स हैं, आ, वो क्या यूज करते हैं उसको छोड़िएगा, क्योंकि उनको मैथ्स की तो अच्छी नॉलेज है, नो ऑफेंसेस मेंट टू देम, आ, लेकिन जब बात आती है लैंग्वेज की तो आपको मुझे रेफर करना चाहिए कि मैं आपको क्या सिखा रहा हूँ। और आम बोलचाल में आपको जो बोलना है बोलिए, किसी को ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं, as long as you talk in English. ना विज्ञान या गणित में नियम तथा तथ्य को प्रस्तुत करने के लिए चिन्हों, अक्षर, अक्षरों, संख्याओं का समूह। This formula is use to calculate the area of a circle, pi r square जो आप करते रहते हैं, एक फॉर्मूला है। CO is the formula for carbon monoxide, CO2 is the formula for carbon dioxide. ये हो गया फॉर्मूला। किसी वस्तु को बनाने में प्रयुक्त पदार्थों की सूची, आ, रसगुल्ला बनाना है तो इसका फॉर्मूला क्या है, किसी वस्तु को बनाने के निर्देश, आ, ये फॉर्मूला फॉलो करिए भाई, ठीक है। एंड थर्ड, आ, योजना तरीका, a plan of how to get और डू, भाई, आ, there is no magic formula for a perfect marriage. Sir आप तो शादीशुदा हैं, हमारी शादी होने वाली है, सर आप बताइए अच्छा जीवन कैसे जिए। There is no formula for this, कोई योजना कोई तरीका नहीं है। देख लीजिए आपका लाइफ पार्टनर कैसा है और उसके हिसाब से अडेप्ट करिए और अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड करिए एक दूसरे को, तो शायद आप अच्छा जीवन बिता पाएं। One of the moment honeymoon is over, when the reality strikes, वास्तविकता आती है तो जीवन कुछ अलग होता है। तो फॉर्मूला किसी बनाने, किसी चीज़ को बनाने का तरीका, किसी, अ, चीज़ को करने का तरीका, तो सेम मीनिंग है, सेम मीनिंग। तो, आ, इस मीनिंग में केवल टेक्निकल वाले मीनिंग में हम क्या लगाएंगे, फॉर्मूली, और हर जगह क्या लगा हुआ है हमने, फॉर्मूला आज, फॉर्मूला आज है, फॉर्मूला। इसका भी प्लूरल फॉर्मूला है, इसका भी प्लूरल है, सबका प्लूरल है। तो टेक्निकल मीनिंग जब आएंगे, साइंटिफिक आएंगे, या विज्ञान में विज्ञान है या मैथ्स है या केमिस्ट्री है, तो फॉर्मूली, अदरवाइज फॉर्मूलाज। आपको एक एक करके याद करने की जरूरत नहीं है, बस प्रैक्टिकली भी सोचेंगे तो हमारे पास फॉर्मूला है एक अच्छी कोल्ड ड्रिंक बनाने का, मेरे पास एक फॉर्मूला है चोरी करने का, मेरे पास एक फॉर्मूला है आ, कार को कार से अच्छा माइलेज लेने का। तो तरीका प्रणाली की बात आ जाती है हर बार, ठीक है। तो आपको एक चीज को रटने मत बैठ जाइएगा, रट, रटने से क्या होता है, आ, आपका माइंड हो जाएगा क्लटर्ड, भर जाएंगी चीजें इसमें, और वो सही समय पर फिर सही चीज निकल नहीं पाएगी और फिर कंफ्यूजन होगा। तो कभी भी किसी चीज को पहली बार में सीखने की कोशिश मत करिए, वो हम जब इसको रीडू करेंगे या इसको रिवाइज करेंगे तब चीजें क्लियर होंगी।
नेक्स्ट पे हम चलते हैं इंडेक्स, इंडेक्सेज, इंडिसेज। बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत इंटरेस्टिंग है। आ, क्रम से बनी सूची आ, जिसमें पुस्तक में वर्णित व्यक्तियों या विषयों के नाम होते हैं। इसके a list of names और topics that are referred to in a book. If you want to find, uh, if you want to find all the references to Delhi, look up in the index. एक सूची होती है, क्रम से बनी सूची। हमारी कॉलोनी में कौन रहता, कौन रहता है, इंडेक्स है। इस बुक में कौन कौन से टॉपिक है, वो आपका इंडेक्स है। सेकंड, सूचकांक, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। आप इसको समझिएगा क्योंकि आप में से कई स्टूडेंट ट्वेल्थ पास हैं और एक ट्वेल्थ पास बच्चा और एक स्टूडेंट जो थोड़ा सा कंपटीशन को पहले से तैयारी कर रहा है, इन दोनों के मेंटल लेवल में काफ़ी अंतर होता है स्टार्टिंग में। ट्वेल्थ वाला सोचता है दुनिया उतनी ही हसीन है जितनी हम ट्वेल्थ में पढ़कर आए हैं। जो कंपटीशन दो बार दे चुका है वो मालूम है दुनिया उतनी हसीन नहीं है जितना हमने पहले पढ़ा था। तो ट्वेल्थ में जो आपका परसेप्शन है इंग्लिश सब्जेक्ट को लेकर और कंपटीशन में जो है वहाँ पर एक बहुत ही पैराडाइम शिफ्ट है, बहुत बड़ा अंतर है। सूचकांक, a way of showing how the price of something has changed. 1991 में आ, इसकी वैल्यू क्या थी, 1992 में इसकी वैल्यू क्या थी, शेयर प्राइस परसों कैसा था, कल कैसा था और आज कैसा है। तो दिखाता है कि इसका किसी चीज़ की वैल्यू, रेट या प्राइस चेंज हुआ है। आ, 1990 में एक शादी करी जाती थी तो कितना पैसा खर्च होता था और 2034 में शादी की जाती है तो कितना पैसा खर्च होता है, क्या वैल्यू चेंज हुई है। वैल्यू मतलब मूल्य की बात कर रहे हैं, रेट है, प्राइस है। सूचकांक, आ, कई बार आपने सुना होगा happiness, happiness index, poverty index. तो भारत जो है पावर्टी सूचकांक में कहाँ पर है, गरीबी सूचकांक में कहाँ पर है, हैप्पीनेस सूचकांक में हम कहाँ पर है, करप्शन इंडेक्स में हम कहाँ हैं। तो मतलब ओवर द ईयर चेंजेस, चेंजेस कैसे हुए हैं। आ, पहला जो इंडेक्स है, एक सूची बनी होती है, एक टॉपिक, कौन कौन से टॉपिक है इस बुक में या इस मूवी या इस जगह पे कौन कौन से लोग रहते हैं। और जब हम सूचकांक की बात करते हैं, कीमत, दर आदि में हुए परिवर्तन को दर्शन कराने, दर्शाने की का मेथड, तरीका सूचकांक है। और एक मैथ्स में भी आता है, the power which is raise to a number, two raise to power four, तो फोर जो है इंडेक्स है। अब इस केस में जो पहला समझ में आ गया परिवर्तन कैसे हुआ है, प्राइस लैंड की वैल्यू कैसे अप्रिशिएट हुई है ओवर द ईयर्स, है ना, शेयर्स की वैल्यू कैसे अप्रिशिएट हुई है, डेप्रिशिएट हुई है ओवर द ईयर्स, कम हुई है, ज़्यादा हुई है। वर्ल्ड विश्व खुशहाली सूचकांक में हम लोग कैसा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, दुनिया का गरीबी सूचकांक में हम कैसे चल रहे हैं, ठीक है। तो ये वाला पार्ट जो है, और ये मैथ्स का पार्ट है आपका। पहले वाले में इंडेक्सेस और हर एक में फिर आता है इंडिसेज। इनफॉर्मल लैंग्वेज में आप इंडेक्स सब जगह यूज कर सकते हो, लेकिन जो फॉर्मल लैंग्वेज है वहां पर अगर सूची की बात आ रही है, सूची लिस्ट की बात आ रही है, केवल लिस्ट की बात अगर आ रही है तो आप लगाएंगे इंडेक्सेज, अदरवाइज आपको लगाना है इंडिसेज।
ओके होगा। नेक्स्ट वर्ड पे आते हैं cloth, clothes and clothes. Cloth बगैर सिले कपड़ों के लिए आता है, कपड़ा मटेरियल। तो मान लीजिए कि आप एक चद्दर लेकर आए तो वो सिला हुआ नहीं होता है, वो ऐसे ही एक क्लॉथ होता है, मटेरियल कपड़ा। लेकिन जब हम बात इसी का माध्यम है एक विशेष प्रकार का कपड़ा, जैसे आ, मैंने बोला dish cloth, face cloth, table cloth, इस केस में काउंटेबल Noun है। कपड़ा साफ करना, बर्तन साफ करने का कपड़ा, चेहरा साफ करने का कपड़ा, टेबल पे जो लगा होता है table cloth. She mopped her face with a wet cloth, ठीक है। लेकिन जब मटेरियल की बात करेंगे तो ये अनकाउंटेबल Noun है और ये अनस्टिच होते हैं, इनकी टेलर ने या किसी फैक्ट्री में इनकी सिलाई नहीं हो रखी है, सिले हुए नहीं होते। कहीं अभी भी आ, आजकल जो हम शर्ट्स खरीदते हैं तो शर्ट बनी बनाई ले लेते हैं, हम टेलर के पास जाके उसको स्टिच नहीं करवाते। लेकिन अभी भी ग्रामीण इलाकों में पहले कपड़ा लाया जाता है, कपड़ा ला के फिर उसकी सिलाई करवाई जाती है। तो जो कपड़ा लाया जाता है उस केस में क्लॉथ था, ठीक है। लेकिन क्लोथ्स जो होते हैं the things that we wear, stitch जो होते हैं सिले सिलाए होते हैं। तो अभी आपको शाम को शादी है, अब मान लीजिए शाम को ही शादी हो रही है आज किसी इमरजेंसी वाले केस में, तो what will you purchase, cloth या क्लोथ्स? क्लॉथ तो लपेट के जाने पड़ेंगे फिर, और क्लोथ्स आप जो पहन सकते हैं, जैसे ट्राउजर्स है, शर्ट्स है, ड्रेसेज हैं, कोट्स है, ये जो हम पहन सकते हैं दे आर कॉल्ड क्लोथ्स, ठीक है। नाउ इस अब आते हैं वर्ब के रूप में क्लोथ, तो उस केस में केवल जो यूज होगा वो क्लोथ ही होगा, और ये एक वर्ब है, क्लोथ जो है ये एक वर्ब है। A mother feeds and clothes her child, एक माँ जो है खिलाती है और कपड़े पहनाती है अपने बच्चे को, कपड़े पहनाना। तो आ, इस केस में आपके पास वर्ब हो गया, ये वर्ब की तरह मैंने दिखाया आपको, और आप इसको क्लोथ्स में ले लीजिएगा। आ, सिला, बगैर सिला हुआ क्लॉथ और सिला हुआ क्लोथ्स हो जाएगा आपके पास, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, clothes is a plural Noun. जब हम Noun की बात करेंगे तो वर्ब की बात है, वर्ब की बात है। Now clothes is a plural Noun, clothes is always followed by a plural verb, of course है। अगर आप बोलना चाहते हैं एक शर्ट, तो आप क्या बोलेंगे, अ पीस ऑफ क्लोथिंग। तो I am putting on a piece of clothing, या आप बोलिए अ शर्ट या an item of clothing. Group A में भी कुछ प्रॉब्लम आई थी हमारे पास, उन्हीं चीजों को हमें जो है यहाँ पर चेक करते रहना है, ठीक है। नाउ ऑल माई क्लोथ्स, यहाँ पे क्लॉथ नहीं लगा सकते, are packed and I am ready for my trip. अगर ट्रिप पे जा रहे हो तो सिले सिलाए कपड़े पहन के जाओगे ना, कपड़े के कपड़े के थान लेकर तो नहीं जाओगे। तो all my clothes are packed and I am ready for my trip, good enough.
अब थोड़े से जरा इंटरेस्टिंग पार्ट्स को हम देखेंगे और आ, वो पार्ट्स कुछ ऐसे हैं जो कि आपके आम जीवन में प्रयोग किए जा सकते हैं। आ, जैसे कि स्वैडलिंग क्लोथ्स, बच्चे को लपेटने का कपड़ा, ठीक है। Long pieces of cloth use for wrapping a baby tightly, आप ये जो है ये स्वैडलिंग क्लोथ्स होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर कभी भी क्लॉथ का यूज नहीं करेंगे, ये क्लोथ्स का ही यूज होगा। नेक्स्ट आता है क्लोथ्स हॉर्स। सर ये घोड़ा क्या होता है, क्लॉथ हॉर्स? आ, तो आ, ये देख लेते हैं हम लोग। आ, इस केस में फैशन परस्त व्यक्ति, a person who is very interested in fashionable clothes. कपड़े सुखाने का स्टैंड, क्लोथ्स हॉर्स, व्यक्ति के लिए भी आता है। जैसे कि आपने ऐसे स्टैंड देखे होंगे तो आप जनरली तो स्टैंड ही कहते हैं, लेकिन इन्हें क्लॉथ हॉर्स भी कहा जा सकता है, कहा जाता है। और व्यक्ति के लिए आएगा, बहुत फैशनेबल व्यक्ति हो जाएगा। क्लोथ्स लाइन, कपड़े सुखाने की रस्सी, जैसे जैसे हम ये जो रस्सी, ये रस्सी जो है इसे कॉर्ड मत बोल देना, it is called clothes line. घर में आपने रस्सी बांध रखी है, इस पर कपड़े लटकाते हैं तो it is called clothes line, ठीक है, दिखाई भी पड़ रहा है आपको। नेक्स्ट इज क्लोथ्स ट्री। अब सर ये सब चीजें क्या है, हमारे यहाँ तो भैया हैंगर होते हैं, हैंगर पे टांग देते हैं, लेकिन दुनिया केवल आपके आंख बंद करने से इन चीजों का अस्तित्व समाप्त नहीं हो जाता। तो ऐसा स्टैंड होता है जिसमें हम हैट्स या कोट टांग देते हैं, तो this is called clothes tree, ठीक है। Then we have clothes peg और पेन, चिमटी लगाते हो, चिमटी ऐसी कपड़े उड़ ना जाए, तो this is called clothes peg या क्लोथ्स पेन, चिमटी, ठीक है। नाउ क्लोथ्स ब्रश, कपड़े साफ करने का ब्रश, क्लोथ्स हैंगर, कपड़े टांगने का हैंगर। तो इंटरेस्टिंग पार्ट है आपके लिए, आप इसे जानते हैं। नाउ ये सब चीजें हम लोगों ने देखी, और जो चीज सबसे इंटरेस्टिंग थी वो ये थी कि हर जगह हमने क्लोथ्स लिखा हुआ है, क्लॉथ नहीं आया है। क्लॉथ बगैर सिले हुए कपड़ा या विशेष प्रकार का कपड़ा, जैसे जो हम टेबल पे डालते थे उसे उसे टेबल क्लॉथ बोलेंगे, बर्तन साफ करते हैं डिश क्लॉथ बोलेंगे, फेस वॉश करते हैं फेस क्लॉथ बोलेंगे, वो अलग चीज है। और यहाँ पर आप इसको बड़ा ही बहुत कम समय में आपको मैं दिखा सकता हूँ ये। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे और एक ईडियम है द एम्परर्स न्यू क्लोथ्स या the emperor has no clothes. Sir इसका क्या मतलब है कि राजा के पास कपड़े नहीं है ना? आज मैं एक मूवी देखने गया और लोगों ने कहा ये मूवी है, ऐसी मूवी है, बड़ा भाई बढ़िया बढ़िया मूवी है, लेकिन जब मैं देख के आया तो मैंने बोला the emperor has no clothes, उतना भी अच्छा नहीं है जितना तुमने कहा था यार। तो ईडियम है और ईडियम के मतलब जो होते हैं फिगरेटिव होते हैं। लिटरल मीनिंग पे तो मतलब हो गया राजा के पास कोई कपड़ा नहीं है। राजा के पास कपड़ा क्यों नहीं होगा?
सून इन्वेस्टर्स विल रियलाइज, जो निवेशक है महसूस करेंगे, दैट एम्परर हैज नो क्लोथ एंड देयर विल बी अ बिग सेल ऑफ इन स्टॉक्स। जल्दी जो निवेशक है जान जाएँगे कि शेयर उतना अच्छा नहीं है और बहुत शीघ्र ही, अ, बहुत ज़्यादा बिक्री होगी, मतलब शे-, शेयर्स लोग बेचेंगे। या इसी को soon investors will realise that this is a case of emperor's new clothes and there will, मतलब सबको पता लग जाएगा उतना अच्छा नहीं है। जब शादी के लिए लड़का लड़की देखने जाते हैं तो जितना प्यार से सम्मान से दोनों मिलते हैं, लड़का लड़की वाकई में उतने अच्छे होते हैं। अभी शादी होने दीजिए, च-, चलेंगे जूते चप्पल इनके बीच में। तो द एम्परर्स न्यू क्लोथ या द एम्परर हैज नो क्लोथ, ये जितना अच्छी दिख रही है ना लड़की अभी, ये एक बार शादी होने दीजिए फिर बताएगी। लड़का जितना दिखाई अच्छा पड़ रहा है ना अभी पता लगेगा आपको। तो ये इडियम है एक्चुअली, बहुत इंटरेस्टिंग है। एंड मैन ऑफ द क्लॉथ केवल इस केस में आता है पादरी, देखा होगा व्हाइट कपड़े लटकाए होता है, मैन ऑफ द क्लॉथ, अब क्रिश्चियन प्रीस्ट। आगे बढ़ेंगे, आ, genius, geniuses and genie. Genius, uh, uncountable noun में अगर लेंगे, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेंटल पावर और इंटेलेक्चुअल पावर, he is, he is, he is, he is full of genius. आ, जरा मैथमेटिकल सम्स कर देता है, इसे हर फैक्ट्स और फिगर्स याद रहते हैं। तो जो पावर है वो कहलाती है जीनियस, और एक व्यक्ति जिसके पास ये पावर है वो भी कहलाता है जीनियस। तो एक अंतर आपको दिखाई पड़ेगा, मेंटल, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेंटल पावर, ये अनकाउंटेबल Noun है, लेकिन a person with extraordinary mental power, uh, Kalam साहब was a genius, was a genius, a article लगाया, एक व्यक्ति की बात कर रहा हूं, काउंटेबल Noun है। नेक्स्ट, आ, गुड और एविल जीनियस, इसको ढंग से पढ़िएगा, जनरली आपको मिलना मुश्किल हो जाएगा। एक मूवी दिखाई जाएगी, आ, जिसमें एक साइंटिस्ट होगा जो बहुत ही अच्छा साइंटिस्ट है और, आ, वो चाहता है कि दुनिया पे मैं कब्जा कर लूं, दुनिया का राजा बन जाऊं। तो he is, he is a evil genius, a person who has good और बैड इन्फ्लुएंस ओवर समबडी। आपने किसी को पढ़ाई करते हुए देखा, यूपीएससी की तैयारी करते हुए, आपने यूपीएससी की तैयारी करी और आपने यूपीएससी क्वालिफाई किया, ही, अ, उस व्यक्ति को देखकर ही इज अ गुड जीनियस। कोई व्यक्ति स्मोक कर रहा है, नशा ले रहा है, आपने उसको देख के नशा, नशा करना शुरू कर दिया, he was an, he was an evil genius. उस व्यक्ति का बुरा प्रभाव पड़ा आपके ऊपर। तो हमारी लाइफ में होते हैं गुड जीनियस और evil genius. The film was about an evil genius who wanted to control the world. Spiderman देखिएगा और कई मूवीज ऐसी मिल जाएँगे, साइंटिस्ट होंगे और बड़े टैलेंटेड होते हैं, they are, they, they are, they are, they are genius.
लेकिन इनका प्रभाव बुरा है। He has been accused of being his brother's evil genius, कि तेरे, तेरी वजह से जो है तेरा भाई बिगड़ा है। एविल जीनियस, बड़े भाई का छोटे भाई पर अच्छा प्रभाव नहीं पड़ा, उसको उसकी बुरी बातें देखकर छोटा भाई भी सीख गया बुरी बातें, तो बड़ा भाई क्या हो गया, एविल जीनियस। बड़ा भाई अच्छा था, छोटा भाई भी अच्छा बन गया उसको देखकर, बड़ा भाई क्या कहलाएगा, गुड जीनियस। ठीक है ना। अब आप एक और वर्ड आपके पास आता है जिन। अब यहाँ पर जो ये जेनी है, जी ई एन आई आई है, और ये जेनी जिन, जिसको जिन डी जेड आई एन एन भी लिखा जाता है, a magical creature that lives in bottle, bottle रगड़ते हैं, है ना, और वो जिन निकल के आता है, आपका बताइए आपकी क्या इच्छा है ना। आ, ये जेनी, ये भी जेनी। अब इसके देखिएगा प्लूरल नंबर, आ, पहला तो अनकाउंटेबल Noun है तो कोई नहीं आएगा, जीनियसेस, और ये बहुत होता है, दे आर जीनियसेस, मतलब the class is full of geniuses, मतलब बहुत टैलेंटेड लोग हैं यहाँ पे। एंड एक कई व्यक्ति जिनके अच्छे प्रभाव हैं तो गुड जेनी, और अगर बुरे प्रभाव हैं तो एविल जेनी। इसका यूज ही बहुत कम दिखाई पड़ेगा आपको। और कई लोगों को जेनी और जिनी, जिनी, the pronounce, the word is pronounce जिनी, जिन्न के लिए आता है, जैसा कि आपने ऐसा देखा होगा जिनी, ठीक है। तो जेनीज और जेनी, अब इस केस में देखिएगा जेनी, जी ई एन एन आई, इसका भी हमने क्या लगा लिया, जेनी या जेनीज। तो बड़ा कंफ्यूजिंग सा पार्ट है। जिन्न वाले केस में जी ई एन आई ई है और इसका प्लूरल नंबर क्या है, जेनी, और जेनीज भी है, जीनीज, ठीक है। और अगर हम बात करें एक व्यक्ति जिसका प्रभाव अच्छा है खराब है, उस केस में भी जेनी आता है। और अगर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लोग हैं जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेंटल पावर है, इंटेलेक्चुअल पावर है, जीनियसेस, तो ये वर्ड थोड़ा यूज कम होता है, लेकिन और जिन्न जो है कहानियों में आता है और रियल लाइफ में मिल जाता तो हम तैयारी ही क्यों कर रहे होते, मैं पढ़ाई क्यों रहा होता, ठीक है, मैं इतनी मेहनत क्यों कर रहा होता, इतने नोट्स क्यों बना रहा होता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Staff, staffs and staves. Staff usually singular, किसी संस्था के कर्मचारी या स्टाफ। अगर इसका बनाएँगे प्लूरल तो स्टाफ्स बन जाएगा, लेकिन अब देखिएगा आ, एक ऑफिस में जो स्टाफ होगा उसके लिए सिंगुलर स्टाफ ही बोलना पड़ेगा, लेकिन अगर बोलना पड़े तो स्टाफ्स बोला जाता है। अगर प्लूरल नंबर बनाना पड़े तो वो स्टाफ्स कहलाएगा, ठीक है। अब सेकंड, मजबूत लकड़ी या डंडा, स्ट्रॉन्ग स्टिक और पोल। इस केस में एक वर्ड और भी है स्टेव, लेकिन जो प्लूरल नंबर बनेगा इस केस में स्टाफ का वो स्टेव, डंडा लेके आया हूँ मैं। तो स्टाफ एक तो हो गया आपका कर्मचारी के जो समूह होता है, और स्टाफ एक डंडा।
तो स्टाफ का प्लूरल नंबर हमने बनाया स्टाफ्स, और जब डंडे की बात आई तो क्या आया, स्टेप्स आया। तो स्टेप खुद में एक वर्ड है, इसका मतलब यही है स्ट्रॉन्ग स्टिक और पोल, ठीक है। पेनी, पेनीज, आप इन वर्ड्स को सीखने के लिए आ, ऐसे सुनिएगा, भारत में होता है रुपया और पैसा। अब क्योंकि पैसे की वैल्यू जो है तो पैसे चलते नहीं कि 25 पैसे, 50 पैसे, 50 पैसे कोई यूज करता नहीं, इनफैक्ट एक या दो रुपये भी लोग नहीं लेते। तो ये एक्चुअली बाहर की करेंसी है, पेनी ब्रिटेन की करेंसी है, unit of money. There are hundred pence in one pound. जैसे हमारे पास एक रुपए में आ, एक रुपए में सौ पैसे होते हैं, एक रुपए में सौ पैसे, तो वन रुपी। तो पाउंड क्या हो गया, मान लीजिए जैसे हमारे यहाँ रुपया, तो ब्रिटेन में क्या हो गया, पाउंड। हमारे यहाँ क्या हो गया, पैसे, तो वहां पे क्या आएगा, pence. Pence. I have only a few pence left, the bus fare is eighty pence. मान लीजिए अस्सी पैसा, अब इंडिया में पैसे जो पाउंड की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, मान लीजिए आज की डेट में करीब मान लीजिए हंड्रेड रुपीज मान के चलते हैं, तो वहाँ पे हर चीज़ का, कोई चीज़ तो सौ रुपये से कम भी होगी ना, तो वहाँ पैसे चलते हैं, वहाँ पैसे चलते हैं। इंडिया में बोलेंगे साहब दो रुपये पच्चीस पैसे दीजिए, तो पच्चीस पैसे का तो चलन ही नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अ क्वाइन वर्थ सिक्का, अगर सिक्के की बात आए तो आप क्या यूज करोगे, पेनीज। अगर वैल्यू की बात करोगे, वैल्यू की, तो पेंस, ठीक है। आ, हमारे पास आ, आ, कुछ सिक्के बचे हैं तो पेनीज, और अगर हमारे पास पचास पैसे बचे हैं तो पेंस, प्लूरल है फिफ्टी पेंस, एट्टी पेंस। तो यहाँ पे ये वैल्यू दिखाता है और ये दिखाता है सिक्के कितने, अ कॉइन वर्थ वन पेनी। यहाँ पे तो पाँच पैसा, दस पैसा, पंद्रह पैसा चलता नहीं इंडिया में, लेकिन अभी ब्रिटेन में क्योंकि हर चीज़ सौ रुपए की नहीं होगी, कोई चीज़ पाँच रुपए की भी वैल्यू की भी होगी, तो उसके लिए फाइव क्या दोगे, फाइव पेंस, फाइव पेंस देंगे, पाँच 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 पैसे दे रहे हैं वहाँ के ब्रिटेन के। और अगर पांच सिक्के हैं तो फाइव पेनीज, सिक्कों की बात आएगी तो पेनीज, और यूनिट ऑफ वैल्यू की आएगी, यूनिट ऑफ मनी की बात आएगी तो आप यूज करेंगे पेंस, ठीक है। ब्रदर, ब्रदर्स एंड ब्रदर, ये बढ़िया है। ब्रदर क्या होता है सर? Sons of same parents. Ravi और मैं भाई हैं तो हमारे दोनों के पेरेंट जो है सेम है, ठीक है। आ, ब्रदर, आ, मेरे शिक्षक भाइयों, एक समुदाय के, आ, एक व्यवसाय के जो सदस्य हैं, मेरे डॉक्टर भाइयों, मेरे विद्यार्थी भाइयों। तो जब मैं बोलता हूँ विद्यार्थी भाइयों तो हम लोगों के पेरेंट्स तो अलग अलग है ना। मान लीजिए टीचर्स का एक बनाया गया संगठन बनाया गया जो टीचर्स के हित की बात करेगा, तो सभी टीचर्स के पेरेंट्स तो अलग अलग हैं। ब्रदर्स वर्ड तब आता है जब सेम पेरेंट्स होते हैं। तो ब्रदर एक समुदाय, मेरे मेरे हिंदू भाइयों, मेरे मुसलमान भाइयों, मेरे सिंधी भाइयों, ठीक है। तो members of a community, society और प्रोफेशन, मेरे शिक्षक भाइयों, माई माई डॉक्टर्स ब्रदर, समुदाय के लोग जिनके पेरेंट्स अलग अलग हैं, सभी शिक्षकों के पेरेंट्स अलग अलग हैं, लेकिन रवि श्याम हरि इनके पेरेंट्स जो है, रवि श्याम हरि आ, इनके पेरेंट्स एक ही हैं, तो ये कहलाएँगे ब्रदर्स। तो ब्रदर्स और ब्रदर में आपको अंतर क्लियर हो जाएगा, ब्रदर्स और ब्रदर, ठीक है। ग्रुप आई में हम लोगों ने इन वर्ड्स को डिस्कस किया। इसमें से कुछ थोड़े से आपके लिए चैलेंजिंग हो सकते हैं, लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि हर चीज़ पहली बार में क्लियर नहीं होगी। अगर मैं बात करता हूँ सिक्कों की तो पेनीज, अगर मैं बात करता हूँ पैसे की तो पेंस, अगर मैं बात करता हूँ स्टाफ की, कर्मचारियों के समूह की तो स्टाफ, और अगर बात करता हूँ डंडों की तो स्टेप्स। जीनियसेज टैलेंटेड लोग, जेनी वो व्यक्ति जिसके बुरे अच्छे और बुरे प्रभाव होते हैं, और जेनी जिन्न के लिए भी आ सकता है, जेनीज भी आ सकता है। बगैर सिले कपड़े क्लॉथ, सिले हुए कपड़े क्लॉथ्स, क्लॉथ्स हो गया, और एंड क्लोथ्स। क्लॉथ वाले पे जब जाएँगे तो क्लॉथ को मैंने ढंग से दिखा दिया है, आ, आ, इसका यूज कब होना है और इसका यूज कब होना है। क्लोथ्स, इंडेक्सेज, इंडिसेज, अगर सूची है तो इंडेक्स, और अगर कोई भी और मीनिंग है, मैथमेटिक्स में आया था उसकी घातांक या फिर आ, किसी चीज के प्राइस में कैसे चेंज हुआ है, इंडिसेज। तो आप इसको देखिएगा। क्लॉथ में क्लॉथ्स वर्ड को जो है हम यूज आ, नहीं करेंगे, ये यूज नहीं होगा, तो ये थोड़ा सा मिसफिट हो गया इस मीनिंग में, आ, ये वाला वर्ड यूज नहीं होगा क्लॉथ्स, लेकिन तब यूज कर सकते हैं dish cloth, table cloth, face cloth, वो अलग मीनिंग है। तो हमने ग्रुप आई को देखा, और आ, अगला जो होगा वो ग्रुप जे होगा, जिसका डिफरेंट मीनिंग है, सिंगुलर फॉर्म में कुछ अलग मीनिंग देता है और प्लूरल फॉर्म में कुछ अलग मीनिंग देता है, और इस ग्रुप में हमारे पास कुछ ऐसा आएगा। तो आ, इसके लिए नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, और इस वीडियो में हम लोगों ने दो ग्रुप को डिस्कस किया है, और काफ़ी मुझे लगता है कि काफ़ी वैल्यू ऐड करेगा ये आपकी प्रिपरेशन में, और इसी एक्सपेक्टेशन के साथ में कि आपको समझ में आएगा। I am signing out, thank you very much, bye bye, happy learning.